Good morning all of you, you are most welcome in Nursing Innovation. और आज हम फिर से आपके लिए जीआईटी सिस्टम का एक नया टॉपिक लेकर आए हैं और टॉपिक है anorectal malformation. So let's we start. First one बात कर लेते हैं डेफिनेशन की कि एक्चुअली में एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन का मीनिंग क्या होता है। तो एनोरेक्टल फर्स्ट दो टर्म से मिलकर बना हुआ है, दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, एनोरेक्टल प्लस मालफॉर्मेशन। तो एनोरेक्टल का मीनिंग क्या होता है? एनोरेक्टल मीन्स एनस या प्लस रेक्टम, यानी कि एनस और रेक्टम की बात हो रही है। और मालफॉर्मेशन का मतलब हो गया एबनॉर्मल डेवलपमेंट या फिर एबनॉर्मल फॉर्मेशन या इनकम्प्लीट डेवलपमेंट बोल सकते हैं, ठीक है। यानी कि एनस या रेक्टम का ड्यू टू किसी भी रीजन की वजह से एनस या रेक्टम पार्ट के अंदर कंप्लीटली रूप से डेवलपमेंट नहीं हो पा रहा है या फिर एबनॉर्मल फॉर्मेशन हो चुका है, तो इस कंडीशन को क्या बोल देंगे? Anorectal malformation. It is a congenital disorder in which occurs abnormal formation और incomplete development of anus and rectum. जो जीआईटी सिस्टम के लास्ट, जो जीआईटी सिस्टम होता है उसका लास्ट पार्ट कौन सा होता है? एनस और रेक्टम होता है। उसके अंदर अगर इनकम्प्लीट या एबनॉर्मल फॉर्मेशन हुआ है उनका, तो उसे क्या बोल देंगे? Anorectal malformation. और ये कंजेनाइटल डिजीज़ है, यानी कि ये इंट्रायूटेराइन लाइफ के अंदर होती है, एट बर्थ के टाइम पे ये प्रेजेंट होती है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। अब आपको दिखाते हैं किस तरीके से नॉर्मल एनस और रेक्टम का फॉर्मेशन होता है, किस तरीके से वो नॉर्मल वर्क परफॉर्म करते हैं। तो इस तरीके से कोलन एंड then उसके बाद रेक्टम पार्ट होता है एंड लास्ट में होता है एनस। तो इस तरीके से फीकल मटेरियल पास आउट हो जाता है अपनी बॉडी से, ठीक है। इस तरीके से आएगा ये, जैसे ही पूरा डाइजेशन के बाद, एब्जॉर्प्शन के बाद वेस्ट प्रोडक्ट, और इस तरीके से रिमूव आउट हो जाता है नॉर्मल कंडीशन में। बट एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन क्या हुआ कि मालफॉर्मेशन हुआ, कंप्लीट रूप से फॉर्म नहीं हुआ, आगे ओपनिंग वगैरह एब्सेंट है एनस एरिया के अंदर, रेक्टम के अंदर स्टेनोसिस वगैरह हो चुके हैं, जिस कारण से जो फीकल कंटेंट है वो पास आउट नहीं हो पाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या हो चुका है, मालफॉर्मेशन हो चुका है एनस या फिर रेक्टम का, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। नॉर्मली एनस और rectum separated from urinary system at seven to ten week of gestation. शुरू में जब बॉडी डेवलपमेंट होती है तो सारे ऑर्गन लगभग एक दूसरे से अटैच होते हैं, धीरे धीरे ग्रोथ और डेवलपमेंट होता है, उस हिसाब से वो सारे सेपरेट होने लग जाते हैं, अपनी अपनी पोजीशन पे प्लेस हो जाते हैं। तो जो नॉर्मली रूप से एनस और रेक्टम कब सेपरेट होने लग जाते हैं यूरिनरी सिस्टम से, सात से टेन वीक, जो दस, सात से दस वीक के आसपास प्रेगनेंसी के या गेस्टेशन जो एज होती है बेबी की, फिटस की, सात से दस वीक पे कंप्लीटली रूप से एनस और रेक्टम यूरिनरी सिस्टम से सेपरेट हो जाते हैं। अब हम बात करने वाले फैक्टर्स की, कौन कौन से कॉजेज या इटियोलॉजी हैं जो एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन को लीड करते हैं। तो इसका कोई एग्जैक्ट कॉज पता नहीं है, यानी कि अननोन कॉजेज हैं, आइडियोपैथिक हैं, बट कुछ रिस्क फैक्टर्स हैं जो एक बेबी के अंदर एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन की कंडीशन डेवलप कर सकते हैं।
फर्स्ट वन हो गया मैटरनल इन्फेक्शन, यानी कि जो प्रेग्नेंट वुमेन को कोई इन्फेक्शन हो चुका है, टॉक्सोप्लाज्मोसिस, सिफिलिस वगैरह जो भी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ अगर प्रेजेंट है किसी प्रेग्नेंट लेडीज़ के अंदर, तो वो भी एक बेबी के अंदर एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन की कंडीशन को लीड कर सकती हैं। नेक्स्ट इस फैक्टर की बात कर लेते हैं, क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटी। कुछ क्रोमोसोम के अंदर एबनॉर्मलिटी आ चुकी है, यानी कि जीन म्यूटेशन वगैरह के अंदर, तो ये भी किसको लीड करेंगे, मालफॉर्मेशन को लीड करेंगे एनोरेक्टल एरिया के, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं और बात कर लेते हैं टाइप्स की, टाइप्स ऑफ एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन, यानी कि एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन कितने टाइप के होते हैं, एनस और रेक्टम के अंदर कौन कौन सी एबनॉर्मलिटी देखने को मिल सकती है, उस हिसाब से इसके टाइप्स को डिवाइड किया गया है। मेनली रूप से चार टाइप के होते हैं anorectal malformation. First one persistent anal membrane, and then second anal stenosis, and third one anal agenesis या फिर इम्परफोरेट एनस, या फिर और लास्ट वन बात कर लेते हैं रेक्टल एजेनेसिस। अब स्टेनोसिस का मतलब होता है नैरोइंग होना किसी पार्ट का, और एजेनेसिस का मतलब ये होता है कि किसी भी पार्ट का यानी कि मालफॉर्मेशन हो रहा है किसी चीज़ का, abnormal formation of any organ that called agenesis, यानी कि एनाल जो एनाल एरिया या फिर एनस है उसका क्या हो रहा है, मालफॉर्मेशन हो रहा है, इनकम्प्लीट डेवलपमेंट या फॉर्मेशन हो चुका है। स्टेनोसिस यानी कि एनाल एरिया में क्या आ चुकी है, नैरोइंग आ चुकी है। ओके, अब वन बाई वन अपन देख लेते हैं कि एक्चुअली में ये क्या होते हैं, किस टाइप से क्या क्या एबनॉर्मलिटी देखने को मिलती है। तो फर्स्ट वन स्टार्ट करते हैं परसिस्टेंट एनाल मेम्ब्रेन। तो इसके अंदर क्या होगा, in this anal canal opening covered with greenish colour membrane and so bulging at membrane that lead baby can not pass out meconium. इसमें क्या होता है, जो एनाल ओपनिंग होती है वो प्रेजेंट नहीं होता। अब एनाल जो ओपनिंग नॉर्मली रूप से प्रेजेंट होती है जो एनस पार्ट पे, वो क्या होती है, कवर्ड हो जाती है एक मेम्ब्रेन से, ग्रीनिश कलर की मेम्ब्रेन से। तो क्या हो जाएगा, वो पूरा जो ब्लॉकेज हो जाता है, और ब्लॉकेज की वजह से जो फीकल कंटेंट वहाँ पे आएगा पास आउट नहीं हो पाएगा, तो अंदर से प्रेशर क्रिएट करेगा, तो उस मेम्ब्रेन के वहाँ पे क्या ब्लेजिंग देखने को मिलती है, यानी कि वो नीचे की ओर उभर जाएगी, ठीक है, प्रेशर की वजह से, फीकल मटेरियल के प्रेशर की वजह से ब्लेजिंग देखने को मिलती है। और क्या होगा, वो पूरी कवर हो चुकी है जो एनाल ओपनिंग है, तो मिकोनियम जो फर्स्ट स्टूल पास आउट करता है बेबी, एक इन्फेंट, उसको क्या बोलते हैं, मिकोनियम बोलते हैं। अब वो पास आउट नहीं कर पाएगा क्योंकि वो पूरी रूप से रास्ता क्या है, बंद है, इस वजह से इसको क्या बोलते हैं, परसिस्टेंट एनाल मेम्ब्रेन बोल देते हैं। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट टाइप की बात कर लेते हैं, एनाल स्टेनोसिस। एनाल मतलब एनस पार्ट की बात कर रहे हैं, और स्टेनोसिस मतलब नैरोइंग हो जाना किसी भी चीज़ का। इन दिस अकर्स स्टेनोसिस या फिर narrowing of anal canal at one to four centimetre above the anal opening that lead decrease passage of stool and appear ribbon like stool. यानी कि जो एनाल ओपनिंग होती है, एनाल कैनाल होती है, उसकी जो ओपनिंग होती है एंड, एंड पार्ट में, उससे एक से चार सेंटीमीटर ऊपर वाले पार्ट में नैरोइंग हो चुकी है, ठीक है, तो उस कंडीशन को क्या बोल देंगे, एनाल स्टेनोसिस बोल देते हैं, जिससे क्या होगा, pass out stool pass out decrease हो जाएगा, क्योंकि रास्ता क्या हो चुका है, नैरो हो चुका है, और जो भी स्टूल पास आउट होगा थोड़ा बहुत वो रिबन लाइक स्टूल देखने को मिलता है। और ये किसको इंडिकेट करेगा कि एनाल स्टेनोसिस हो चुका है, जो एनाल कैनाल के अंदर नैरोइंग हो चुकी है। नेक्स्ट थर्ड वन की बात कर रहे हैं, एनाल एजेनेसिस या इनपरफोरेटेड anus. Imperforate मतलब कि वहाँ पे परफोरेशन यानी कि कोई वहाँ पे होल वगैरह ओपनिंग वगैरह प्रेजेंट नहीं है एनल एजेनेसिस की वजह से एनस एरिया के अंदर। In this present incomplete development of anal canal and imperforate anus, यानी कि जो एनल कैनाल है उसका इनकम्प्लीट डेवलपमेंट होगा, यानी कि एजेनेसिस की कंडीशन हो जाएगी, और साथ ही में क्या होगा, एनस ओपनिंग भी क्या हो जाती है, क्लोज हो जाती है, इम्परफोरेट एनस देखने को मिलता है। इस तरीके से जैसा आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, नॉर्मली रूप से जो एनाल स्टेनोसिस या एनाल एजेनेसिस की कंडीशन हो चुकी है, इनकम्प्लीट फॉर्म में डेवलपमेंट नीचे तक डेवलप नहीं हो पाया एनाल जो कैनाल होता है, और एनस जो ओपनिंग होती है वो क्या है, मिसिंग हो रखी है, और क्या हो जाता है, इम्परफोरेटेड एनस को इंडिकेट करता है, यानी यहाँ पे कोई ओपनिंग प्रेजेंट नहीं है। In this anal opening is absent that cause meconium can not pass, ठीक है, यहाँ पे एनल ओपनिंग नहीं होगी तो जो मिकोनियम पास आउट नहीं हो पाएगा। एंड नेक्स्ट वन बात करते हैं present dimple on skin at the site of anal opening. जो एनल ओपनिंग है वहाँ पे ओपनिंग क्या है, अब्सेंट है, और वहाँ पे डिम्पल यानी कि डिप्रेशन दिखाई मिलेगा, जैसे आप डायग्राम में देख पा रहे हैं अंदर की ओर डिप्रेशन देखने को मिल रहा है जहाँ पे एनल ओपनिंग होती है वहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट तो बात कर रहे थे in anal agenesis present more risk of rectal fistula formation. जो एनाल एजेनेसिस की कंडीशन होती है इसमें रेक्टल फिस्टुला फॉर्मेशन होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, यानी कि जो रेक्टम एरिया होती है वो परफोरेट हो जाता है, उसके अंदर होल पर होल फॉर्मेशन हो जाता है और वो दूसरे ऑर्गन से क्या हो जाता है, कनेक्ट हो जाता है, जिससे रेक्टम का पूरा मटेरियल दूसरे ऑर्गन के अंदर ट्रांसफर हो जाता है, यानी कि एबनॉर्मल कम्युनिकेशन बन जाता है रेक्टम का किसी दूसरे अदर ऑर्गन के जो उसके आसपास होते हैं, जैसे कि यूरिनरी ब्लैडर हो गया, यूरिथ्रा हो गया, वेजाइन हो गया, इससे इन अदर पार्ट से क्या हो जाएगा, एबनॉर्मल कम्युनिकेशन बन जाता है रेक्टल का। ओके, अब कौन कौन से टाइप के फिस्टुला देखने को मिल सकते हैं, रेक्टल फिस्टुला उनकी बात कर लेते हैं। रेक्टोवेसिकल फिस्टुला देखने को मिल सकता है। Abnormal communication between rectum and urinary bladder, अगर रेक्टम और यूरिनरी ब्लैडर के बीच में एबनॉर्मल कम्युनिकेशन बन चुका है तो इसे क्या बोल देंगे, रेक्टोवेसिकल फिस्टुला, यानी कि रेक्टम के अंदर ओपनिंग वगैरह होल वगैरह बन गए, जिससे कि रेक्टम का पार्ट कहाँ पे जा रहा है, जो मटेरियल कहाँ पे यूरिनरी ब्लैडर के अंदर ट्रांसफर हो जाता है, यूरिनरी ब्लैडर का रेक्टम के अंदर। ओके, मतलब एबनॉर्मल कम्युनिकेशन बन चुका है, नॉर्मल कंडीशन में कोई कम्युनिकेशन नहीं होता इनके बीच में। ओके, नेक्स्ट फिस्टुला की बात करें थे रेक्टोवेजाइनल, यानी कि वेजाइना और रेक्टम के बीच में जो फिस्टुला एबनॉर्मल कनेक्शन बनता है, कम्युनिकेशन बनता है, उसे क्या बोल देंगे, रेक्टोवेजाइनल फिस्टुला बोल देते हैं। थर्ड वन बात कर लेते हैं रेक्टोपेरिनियल फिस्टुला, यानी कि पेरिटोनियल कैविटी और रेक्टम के बीच में जो एबनॉर्मल कनेक्शन बनता है उसे बोल देंगे रेक्टोपेरिनियल फिस्टुला। ओके, और नेक्स्ट बात करते हैं रेक्टो यूरिथ्रल फिस्टुला, इसमें यूरिथ्रा और रेक्टम के बीच में एबनॉर्मल कनेक्शन या कम्युनिकेशन बन जाता है तो इसे ही बोल देंगे रेक्टो यूरिथ्रल फिस्टुला।
नेक्स्ट और लास्ट वन टाइप की बात कर रहे हैं, किसकी जो एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन है उसके लास्ट टाइप की बात करते हैं, रेक्टल एजेनेसिस। देख चुके हैं हम जो कम्युनिकेशन परसिस्टेंट मेम्ब्रेन हो गया, जो एनाल स्टेनोसिस हो चुका है, एनाल एजेनेसिस हो चुका है, अब रेक्टल एजेनेसिस देख लें, यानी कि रेक्टम के अंदर मालफॉर्मेशन हो रहा है, incomplete development of rectum. Okay, next देख लेते हैं, in this anus and anal canal are fully developed. इसमें क्या होता है, जो एनाल और एनस होता है वो पूरी तरीके से डेवलप होता है, ओनली रेक्टम के अंदर प्रॉब्लम होती है, जो रेक्टम का इनकम्प्लीट डेवलपमेंट देखने को मिलता है। अब साइन एंड सिम्टम्स की बात कर लेते हैं, किसी बेबी के अंदर अगर एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन की कंडीशन डेवलप हो चुकी है तो कौन से सिम्टम्स और साइन देखने को मिलते हैं अपने को एट बर्थ पे। तो मेकोनियम कैन नॉट पास, क्योंकि वहाँ पे एबनॉर्मल फॉर्मेशन हो चुका है, ओपनिंग वगैरह क्लोज हो चुकी है एनाल जो एनस ओपनिंग है, तो जो मेकोनियम तो फर्स्ट स्टूल पास आउट करता है बेबी, वो पास आउट नहीं हो पाएगा, तो किसको इंडिकेट करेगा, एनाल मालफॉर्मेशन को। Membrane present on anal opening, ठीक है, मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है, ओपनिंग एब्सेंट होगी, रिबन लाइक स्टूल देखने को मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे अगर एनाल एजेनेसिस हो चुका है तो क्या होगा, नैरोइंग हो जाती है एनाल कैनाल की। Greenish colour urine due to rectovesical fistula, अगर रेक्टम और यूरिनरी ब्लैडर के अंदर एबनॉर्मल कनेक्शन बन चुका है तो क्या होगा, ग्रीनिश कलर का स्टूल अपने को, सॉरी यूरिन देखने को मिलेगा, क्योंकि जो फिकल कंटेंट है वो यूरिनरी ब्लैडर में जा रहा है और यूरिन के साथ मिक्स आउट होके क्या कैसा कलर शो कर रहा है, ग्रीनिश कलर ऑफ यूरिन देखने को मिलता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं मेकोनियम पास फ्रॉम वेजाइना। अगर रेक्टो वेजाइनल फिस्टुला प्रेजेंट है तो मेकोनियम कहाँ से पास आउट हो जाएगा, वेजाइना से। अब वहाँ से आगे से तो ओपनिंग बंद हो चुकी है एनस की, तो वहाँ से रेक्टम से सीधा कहाँ पे चलेगा, वेजाइना, और वेजाइना से क्या मेकोनियम पास आउट देखने को मिलेगा एक जो फीमेल बेबी होगी उसके अंदर। नेक्स्ट डिम्पल प्रेजेंट होगा, क्योंकि वहाँ पे क्या है, एनाल ओपनिंग एब्सेंट है तो डिम्पल का फॉर्मेशन हो जाता है। ओके, मेनली रूप से किसमें, एनाल एजेनेसिस के अंदर। नेक्स्ट देख लेते हैं एब्डोमिनल डिस्टेंशन देखने को मिलता है, क्योंकि मेकोनियम पास आउट नहीं हो पा रहा, फिकल कंटेंट वहीं जीआईटी ट्रैक्ट के अंदर ट्रैपिंग होता जा रहा है, रिटेन होता जा रहा है, जिससे क्या होगा, एब्डोमिनल डिस्टेंशन देखने को मिलता है। और नेक्स्ट सिम्टम की बात करें, bile and faecal stain vomiting, bile और फीकल स्टेन वोमिटिंग हो गई अगर सीवियर कंडीशन है और बेबी की फीडिंग वगैरह स्टॉप नहीं की गई, उसको फीडिंग करवाते जा रहे हैं, तो जैसे जीआईटी ट्रैक्ट कंप्लीटली रूप से क्या होगा, फिलअप हो जाएगा और वापस से क्या होगी, प्रोजेक्टाइल वोमिटिंग देखने को मिलेगी, बाइल और स्टेन उसके अंदर आएगा। डायग्नोस्टिक इवालुएशन की बात करते हैं, किसी को एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन हो चुका है तो कौन से टाइप के कौन कौन से टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं कंफर्मेटिव डायग्नोसिस के लिए। तो फिजिकल एग्जामिनेशन, इसमें साइन एंड सिम्टम्स देख लेते हैं। नेक्स्ट डायग्नोस्टिक पे चलते हैं, barium meal with x-ray, barium meal खिलाएंगे उसको और उसके बाद एक्सरे करेंगे ताकि पता चल सके कि एक्चुअली में स्टेनोसिस हो चुका है, एजेनेसिस हो चुका है या फिर क्या प्रॉब्लम हो चुकी है, कोई ब्लॉकेज आ चुका है जीआईटी ट्रैक्ट में, ठीक है। नेक्स्ट यूएसजी करेंगे स्टेनोसिस और एजेनेसिस कंडीशन को डिटेक्ट करने के लिए।
अब आते हैं मैनेजमेंट पे। ठीक है, सब कुछ पता लग चुका है AnorectalMalformation क्या होता है, कौन से सिम्टम्स अगर देखने को मिल रहे हैं तो हम आइडेंटिफाई कर पाएंगे। और कंफर्मेशन के लिए हमने डायग्नोस्टिक भी कर ली कि एक्चुअली में एजेनेसिस हुआ है या फिर स्टेनोसिस की कंडीशन डेवलप हुई है। अब बात आते हैं उसको कौन से टाइप की केयर देंगे, कौन से टाइप का मैनेजमेंट परफॉर्म करना है किसी, अगर किसी बेबी को AnorectalMalformation हो चुका है तो। ओनली सर्जिकल मैनेजमेंट पॉसिबल होता है फॉर AnorectalMalformation, कोई मेडिकल मैनेजमेंट नहीं है। ओनली सर्जरी करके उसको जो मालफॉर्मेशन हो चुका है, ऑर्गन का अच्छे तरह के डेवलपमेंट नहीं हो चुका है, ओपनिंग वगैरह एबसेंट है, तो वापस से उनको नॉर्मल कंडीशन में लाया जाता है, वो भी किससे, सर्जिकल मैनेजमेंट से। प्री ऑपरेटिव मैनेजमेंट देख लेते हैं। जैसे ही बेबी का बर्थ होता है और पता चल जाता है कि AnorectalMalformation हो चुका है तो कौन सी केयर देनी है सर्जरी परफॉर्म करने से पहले। After birth as soon as anomaly is noticed oral feeding should be withheld. जैसे ही पता चल चुका है कि AnorectalMalformation या एबनॉर्मलिटी प्रेजेंट है तो ओरल फीडिंग स्टॉप कर देंगे, क्योंकि आगे पास आउट नहीं हो पा रहा है तो एब्डोमिनल डिस्टेंशन हो सकता है, वोमिटिंग वगैरह देखने को मिल सकती है। तो जितना जल्दी हो सके फीडिंग वगैरह स्टॉप कर देनी पता लगने के जस्ट बाद ही। आईवी फ्लूइड स्टार्ट कर देते हैं ताकि न्यूट्रिशन वगैरह मिलता रहे, जो न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट है बेबी की वो प्रोवाइड हो, क्योंकि फीडिंग तो बंद कर दी, अब ऐसा थोड़ी बंद कर दे खाना वाना तो वैसे डेथ हो जाएगी बेबी की, तो आईवी फ्लूइड स्टार्ट कर देना है। नेक्स्ट एब्डोमिनल ग्रिथ को मेजर्ड करते रहना है कि कितना एब्डोमिनल डिस्टेंशन हो रहा है, कि कितना सीवियर हो चुकी है condition. Place NG tube, NG tube place कर देंगे सर्जरी से पहले, क्योंकि उसको जीआईटी ट्रैक्ट को कंटेंट को एस्पायरेट करने के लिए, कंप्लीट रूप से एम्प्टी करने के लिए, जो भी फीकल कंटेंट वहाँ पे ट्रैप हो रहा है उसको निकालने के लिए, ताकि आसानी से सर्जरी वगैरह परफॉर्म की जा सके। Next monitor vital sign, respiration वगैरह और ब्लड प्रेशर वगैरह, टेम्परेचर वगैरह चेक करते हैं, इन्फेक्शन वगैरह तो नहीं हो गए। अब बात करते हैं सर्जिकल मैनेजमेंट की, तो सर्जरी में क्या परफॉर्म करते हैं। तो अगर परसिस्टेंट एनल मेम्ब्रेन प्रेजेंट है किसी बेबी के अंदर तो एक इंसिजन बनाएंगे, जो मेम्ब्रेन वहाँ पे कवर कर रखी है एनल ओपनिंग को, उसको कट कर देंगे और एनल ओपनिंग को ओपन कर देते हैं। नेक्स्ट अगर किसी को एनल स्टेनोसिस हो चुका है, यानी कि एनल कैनाल के अंदर नैरोइंग हो चुकी है, तो बैलून कैथेटर इंसर्ट करते हैं एनल कैनाल से और इन्फ्लेट कर देते हैं जहाँ से पार्ट नैरो हुआ है। इन्फ्लेट करने से क्या हो गया, वहाँ से वाइड हो जाएगा जो भी नैरोइंग हो चुकी है, और वो वापस से उसको रिसोल्व कर देते हैं स्टेनोसिस को। ओके, नेक्स्ट अगर किसी को एनाल और रेक्टल एजेनेसिस की कंडीशन प्रेजेंट है तो कौन सी सर्जरी परफॉर्म करते हैं और क्या सर्जिकल मैनेजमेंट रहेगा। इसमें फर्स्ट वन कोलेस्टोमी परफॉर्म करते हैं अगर फिस्टुला प्रेजेंट है। After then done reconstructive surgery. सबसे अगर फिस्टुला प्रेजेंट है मतलब कि कोलेस्टोमी करना पड़ेगा, फीकल मटेरियल कहाँ पे अदर ऑर्गन के अंदर जा रहा है, या तो यूरिनरी ब्लैडर के अंदर या वेजाइना के अंदर ड्रेन हो रहा है, इससे क्या होगा other complication other infection create कर सकते हैं उन ऑर्गन्स के अंदर। तो सबसे पहले कोलेस्टोमी परफॉर्म कर देते हैं। अब कोलेस्टोमी क्या होते हैं, उसके बाद रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी करते हैं, जो भी प्रॉब्लम आई रेक्टम एनल एरिया के अंदर उसके बाद उनको ट्रीट करते हैं। ठीक है, तब कोलेस्टोमी क्या होता है उसकी बात कर लेते हैं। कोलेस्टोमी में क्या करते हैं, एक opening in the large intestine में एक ओपनिंग बनाते हैं और सर्जिकल प्रोसीजर से क्रिएट करते हैं एक ओपनिंग। उसके बाद क्या करेंगे, हेल्दी जो एंड होता है कोलन का, उसके बाद कोलन के अंदर कट लगाते हैं और जहाँ तक वो कोलन अफेक्टेड है उससे ऊपर कट लगाते हैं और जो पार्ट सही है उसको बाहर निकाल देते हैं। अब जैसे ही फिकल कंटेंट आएगा वो बाहर की ओर रिमूव आउट हो जाएगा, रेक्टल और एनस के तरफ नहीं जाएगा क्योंकि कट कर दिया अपन ने, और उसको बाहर की तरफ एब्डोमिनल वॉल से बाहर की तरफ निकाल देते हैं और स्यूचरिंग प्लेस कर देते हैं। डायग्राम दिखाते हैं ताकि आप समझ पाएँ। जैसे कि नीचे वाला एरिया कौन सा है, रेक्टम और एनस का है, यहाँ पे प्रॉब्लम आ रखी है तो उससे ऊपर कट लगाएंगे ताकि जैसे ही फिकल कंटेंट आएगा स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज में और उसके बाद बाहर की ओर इस ओपनिंग के थ्रू ही निकल जाएगा, रेक्टम और एनस में नहीं जाएगा क्योंकि वहाँ पे फिस्टुला वगैरह फॉर्मेशन हो चुका है। अब जब तक कुछ महीनों या कुछ वीक तक जब तक फिस्टुला की कंडीशन ट्रीट नहीं हो जाती तब तक उसको कनेक्शन नहीं बनाएंगे। Then उसके बाद क्या करते हैं, रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी परफॉर्म करते हैं और इसको वापस से अटैच कर देते हैं और जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको ट्रीट कर देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात कर लेते हैं पोस्ट ऑपरेटिव मैनेजमेंट। ठीक है, सर्जिकल मैनेजमेंट परफॉर्म कर दिया, उसके बाद कौन सी रेस्पॉन्सिबिलिटी अपने को परफॉर्म करनी। Provide better position to relieve the pressure on surgical site and increase venous return. जो सर्जिकल साइट पे प्रेशर रिलीव करवाने के लिए और वेनस रिटर्न को बढ़ाने के लिए एक बेटर और गुड पोजीशन प्रोवाइड करते हैं। अब बात कर लेते हैं कौन कौन सी पोजीशंस होती हैं। तो side lying position with hip elevated के, तो फर्स्ट प्रायोरिटी किसको देंगे, साइड लाइन पोजीशन प्रोवाइड करेंगे और हिप क्या है एलिवेटेड रखने ताकि वहाँ पे सर्जिकल साइट पे जो एनल एरिया पे प्रेशर क्रिएट ना हो, इसलिए side lying position is a first priority position. अगर ये नहीं दे रहे तो सेकंड प्रायोरिटी पोजीशन कौन सी रहेगी, सुपाइन पोजीशन रखेंगे और हिप को एलिवेट कर देंगे 90 डिग्री एंगल पे। ठीक है, ये पोजीशन रहेगी सेकंड प्रायोरिटी के ऊपर। नेक्स्ट वन बात कर लेते हैं, एनपीओ पे मेंटेन करते हैं जब तक कि बोवल साउंड वगैरह रिटर्न ना हो जाए, क्योंकि अगर बोवल साउंड रिटर्न नहीं होगा तो फिकल पेरिस्टालसिस मूवमेंट एबसेंट हो गई। Bowel sound absent that indicate the peristalsis movement नहीं हो पा रहे हैं, तो पेरिस्टालसिस मूवमेंट नहीं होगा तो फीकल कंटेंट बाहर नहीं आएगा और डिस्टेंशन होने लगता है और वहाँ पे अदर कॉम्प्लिकेशन एंटेरोकोलाइटिस वगैरह की प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है इन्फेक्शन की वजह से। Assess the surgical site for infection, जो सर्जिकल साइट है उनको इन्फेक्शन के लिए चेक करते हैं, कोई एब्डोमिनल डिस्चार्ज या फिर रेडनेस स्वेलिंग तो नहीं देखने को मिल रही। Change the perineal dressing whenever it soiled, जो भी अगर जो ड्रेसिंग सोइल्ड हो चुकी है तो पेरिनियल ड्रेसिंग को टाइम टू टाइम चेंज करते रहेंगे। प्रोटेक्टिव ऑइंटमेंट अप्लाई करेंगे जैसे कि जिंक ऑक्साइड सर्जिकल साइट पे, ताकि स्किन इरिटेशन वगैरह से प्रिवेंट किया जा सके और वुंड हीलिंग को बढ़ाया जा सके। पेरिनियल केयर प्रोवाइड करते हैं ताकि वहाँ पे इन्फेक्शन, सर्जिकल साइट पे इन्फेक्शन क्रिएट ना हो। नेक्स्ट बात करते हैं पोस्ट ऑपरेटिव मैनेजमेंट की। मॉनिटर बोवल साउंड एबनॉर्मल ग्रोथ को चेक करते रहेंगे, बोवल साउंड प्रेजेंट है या एबसेंट है, जब तक प्रेजेंट नहीं हो जाती तब तक कुछ भी फीडिंग वगैरह नहीं देने, आईवी लाइन से ही देना है। Treat electrolyte imbalance by providing parenteral nutrition. जो इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस को ट्रीट करने के लिए जब तक फीडिंग नहीं दे रहे तब तक पेरेंटल न्यूट्रिशन स्टार्ट रखना है बेबी के। ठीक है, सो आज का सेशन यहीं पे ख़त्म होता है। चलो फिर, wish you very all the best and thanks for watching.